Hello friends, welcome back to once again. दोस्तों आज बात करते हैं RISPERIDONE टैबलेट की। RISPERIDONE टैबलेट का क्या यूज होता है, किस क्लास की ड्रग है, वन बाय वन हम एक एक चीज को डिस्कस करते हैं। तो फ्रेंड्स RISPERIDONE tablet 0.5 M G, 1 M G, 2 milligram and 4 milligram general आपको टैबलेट फॉर्म में ये चीजें मिल जाएंगी। फ्रेंड्स ये एक एंटीसाइकोटिक ड्रग है, specially for atypical antipsychotic class की ये ड्रग होती है। कौन से क्लास की? एटिपिकल ANTIPSYCHOTIC drug होती है। तो फ्रेंड्स स्पेशली फॉर ये जो, अ, न्यूरो डिसऑर्डर के जो पेशेंट होते हैं उनमें, उनमें ये चलाई जाती है फ्रेंड्स। तो 0.5 M G, 1 M G, 2 M G and 4 M G, 4 M G तक ही ये मार्केट में अवेलेबल है। माउथ डिसॉल्विंग टेबलेट होती है, पानी के साथ नहीं लिया जाता, माउथ डिसॉल्विंग होती है, तो अच्छा मोड ऑफ एक्शन आता है। तो फ्रेंड्स ये डिसऑर्डर लाइक ब्रेन डिसऑर्डर जितने भी होते हैं, लाइक साइजोफोर्निया, साइजोफोर्निया के कंडीशन में फ्रेंड्स लाइक व्यक्ति को अकेला रहने की आदत होती है और वो बार बार सा परेशान सा होता है, दुख सा एकदम उदास सा बैठा होता है, तो उस कंडीशन में ये चीज़ें दी जाती है। नेक्स्ट एक डिसऑर्डर आता है बाइपोलर डिसऑर्डर। ब्रेन डिसऑर्डर में बाइपोलर, बाइपोलर में फ्रेंड्स मरीज को दुख और सुख दोनों एक ही साथ होते हैं। कभी वो अचानक खुश हो जाएगा, उसे अच्छा लगेगा, कभी कुछ देर बाद उसे अचानक उदासी सी आ जाएगी, कभी बाहर जाएगा, कभी अंदर जाएगा, कभी ऐसा लगेगा कुछ चीज़ें भूल रहा है, कभी अचानक एकदम परेशान सा हो जाएगा। तो इस डिसऑर्डर को बाइपोलर डिसऑर्डर फ्रेंड्स बोलते हैं। देन लाइक ऑटिज्म में भी ये यूज होते हैं। ऑटिज्म का मतलब होता है फ्रेंड्स व्यक्ति को एकदम अकेले रहने की आदत हो जाती है, अकेलापन फील होने, अकेले रहने की आदत होना, ये ऑटिज्म के कंडीशन में कहा जाता है। तो फ्रेंड्स ये जो हमारी RISPERIDONE टैबलेट है ये इसी सारी कंडीशन के लिए पेशेंट को दी जाती है। अब इसका डोज डिपेंड करता है पेशेंट की कंडीशन कैसी है। फ्रेंड्स इसको खाने में सावधानियां क्या रखना है, इसको लेने के बाद आप कोई ड्राइव नहीं कर सकते, आप मतलब ड्राइविंग क्या, ड्राइविंग की कोई कंडीशन इसमें, क्योंकि सुस्ती और लाइक व्यक्ति को नींद लाइक कंडीशन आती है, व्यक्ति को नींद आती है, तो ड्राइविंग वगैरह का ध्यान दिया जाता है। अब मोड ऑफ एक्शन की बात करते हैं तो ये जो एंटीसाइकोटिक ड्रग है, एटिपिकल एंटीसाइकोटिक, इसका जो mode of action specially for five H T receptor and D two receptor, five hydroxy tryptamine receptor and D two dopamine receptor को डायरेक्टली ये ब्लॉक कर देता है, एज अ एंटागोनिज्म वर्क करता है। तो उस, उन रिसेप्टार को जब ये डायरेक्टली ब्लॉक कर देता है तो फलस्वरूप पेशेंट को सप्रेस लाइक कंडीशन आती है। लाइक वो एक भाई डी टू रिसेप्टार में एक्टिविटी बढ़ जाती है पेशेंट, जाती है पेशेंट की, तो डी टू रिसेप्टार को जब ये ब्लॉक कर देता है तब व्यक्ति को सप्रेस लाइक कंडीशन आ जाती है। सावधानी के साथ साथ व्यक्ति को अगर किसी भी प्रकार का लीवर इन्फेक्शन है, लाइक हेपेटाइटिस वगैरह और या जॉन्डिस वगैरह, किसी भी प्रकार का लीवर इन्फेक्शन है तो उस कंडीशन में इसको नहीं दिया जाता है, क्योंकि भाई ड्रग है, कोई भी ओरल फॉर्म की ड्रग है अगर, तो ज़्यादातर लीवर से ही बाईपास होकर जाएगी, लीवर में भी इसका एब्जॉर्प्शन होगा, तो लीवर की डिसऑर्डर के कंडीशन में इसको नहीं दिया जाता। तो फ्रेंड्स, ये एक एंटीसाइकोटिक ड्रग है। आपको डोज की बात तो डोज डिपेंडेंट अपॉन पेशेंट की कंडीशन के नियर अबाउट जनरली वन मिलीग्राम की जनरली ज़्यादातर चलाई जाती है, और अगर पेशेंट की कंडीशन किस हिसाब।